नमस्कार विद्यार्थिमित्रों आजे आपने धोरण अग्यानी अंदर चेप्टर नमबर नव जहेवी कणों नी अंदर उत्से चको और राशानिक प्रक्रियाओ पन उत्से चको नी थोड़ी प्राइमरी इन्फोर्मेशन जोई आपने उत्से चको नी प्रक्रियाओ उपर असर तेनी बाद आपने आपने उत्से चको नी प्राइमरी इंफोर्मेशन जोई थोड़ीक प्राथमिक माही थी अने राश्ट्राशानिक प्रक्रिय वो सब्सक्राव अनी बात करें उथसे चको एंजायम्स खरेखर सुझे कुँने वो से चनक करिये अने उथसे चको से ना बने ला जो तो उथसे चक क सरह समझमझ यह ध्यान प्रोटीन इमा वह Durchup वह ग्यूक्यॵ केटलाक नुउकलीक एसीड केटलाक नुउक्लीक एसीड है केटलाक नुप्राइटवीलीड करभेina सामाचयर केटलाक रेर इंग्युक५ आवा उत्से चक ने रिबोजाइमस के वाम आवे वात खास कारजी पुर्व के यहां समझो के सामान्यारी ते आपड़े जयरे वात करता हो त्यारे उक यह चे के बधाज उत्से चको प्रोटीन ना बने ला छे पना इमा अपपाद छे के के टलाग उत्से चक न्यूकलीक एस प्रोटीन ना बने ला छे हैं अपड़ेवा उत्से चको प्रोटीन ना बने ला छे पड़े आखे हैं। प्रकान बंद आरन कर सब्सक्राइब हैं पुलीपेप्रेटेट शव्रूंख़ा उपर गोठवण दर्स आवद dependence परण करण उच्छए चक उस्छँटको कर दोनल्यासीवल की तो परण करण ज्चीवल माद मति आपिनल सब्सक्राना पूर क्टीनिद उच्षे फ्रक्षया गोठवासीज थिकMusic प्रोटीन नुँ प्राथ्मिक बंधारण छे एमीनो एसिद नी श्रूंखला इतो जोवा मडे छे अध्वा तो आम कुंतलाकार होई अने पछे येमा वडेली होई तो इस द्वितियक अने त्रुतियक बंधारण छे ये या पन प्रोटीनी जे मुच्छे चकमा द्वितियक सारचना जोवा मडे जारे आपने त्रुतिय सारचना ने जोई तो ख्याल आवसे के प्रोटीन श्रूंखलानों मुख्य आधार मुख्य भाग ते नी उपर स्वयम कुन्तलित थेलो तो तमें कोईपण आ उँच्छे चक छे अथवा तो आ प्रोटीन श्रूंखलानों खाँच जोवा मड़े जो आवी खाँच अले आई यां सामने रिते तमें कोई पन उठ्षे चगने अंदर आवेलू प्रोटीन छे इतरूती एक सारच ना जोसो यहले तमने ख्यालाव से के प्रोटीन नी मुख्य श्रूंखला जी आखी बेज आधार छे फोतानी रिते स्व गण्यां बदा खाँचा के गुहा जोवा मड़े जे एले आवी रिते आखी पोलीपेप्टेर श्रूंखलाओ गोठ वेले जो आई यह खाँचो छे एवो खाँचो एका दोईया रिजे जे अले आवी सपस्ट खाँचा के गुहा जोवा मड़े जे आ उच्छे चक ना बं जोवा मड़े जे जो जो अगत्यानी वाती छे के आवी विशीष्ट गुहा अथवा खाँच ए सक्रियस्थान के वाई आवी सिस्ट गुहा अथवा तो स्थान ए सक्रियस्थान जे आज गुहा जे गुहा उच्छे चक नी एक्टिव साइट सक्रियस्थान तरीके ओड़क सकर्यस्थान run 0 Whether it's premi and research ऊच्षेचक प्रक्रियक्स साथ है डुटसेचक प्रक्रियक्सी साथ है उच्षेचक प्रोटीन का अथ्ले प्रोटीन compliant- досक्रियbas , दिजेख zod isnod आगा जींदों, आगा रहा खालाँ जेखे प्रक्रियक्स्थान चेुलिए जड़ाई इतले तो उट्सेचक न सक्रियस्थान के जे खाचके गुहा सो रूपय होई, त्यमाा प्रक्रियेक ऐने गोठवाये छे यहली तिए प्रक्रियेक जोड़े के 膈ह एक आदाओ अच्छेक साथे प्रक्रियेक हमेशा ॏ ins ठाव फोला जयी ४ात प्रक्रियार्थी साथे जुड़ाए और प्रक्रियक करावी प्रक्रियार्थी निपज फेरवे। अनो खुब ज उचादरे ने खुब जड़पी दरे प्रक्रियाकर अनी निपज मा फेर वीना प्रक्रियाग निपज मा फेर वाई जे और पछी उध्से चंक प्रक्रिया रिःथि चाथेелен एक खाँच के गुहा थी जोड़ाई तेने सक्रिय स्थान केवाई आज them up उट्से चक प्रक्रीयअर्थी साथें जोड़ाई छे ऑनना ए प्रमाण के प्रक्रियक ने उत्से चक छे खुब जडब्थी प्रक्रिया करावे छे जो आ प्रकारे उत्से चक सक्रिय स्थान द्वारा प्रक्रियक साथे जुड़ै और प्रक्रियावने उंच्चा दर्य खुब जडब्थी उत्त प्रेरित करे छे प्रेरे छे तो उत्से चक उत्त प्रेरक जो जो अवे समझ जो आवाद उत्से चक उत्त प्रेरक ये अकार्बनिक उत्त प्रेरक करता घणा बधा प्रकार जुदे उपड़ेशा अकार्बनिक उत्त प्रेरक जेने सामान्य रितिया आपने केमेस्ट्री नी अंदर उधीपक तरीके प्रक्रियाने जड़पी दरेकर आगे पन प्रक्रियाने अन्ते इमुड़ स्वरूपे प्राप्त थै प्रक्रियामा भाग लेतू नथी तो उत्से चक उत्प्रेरक और आ कार्वनिक उत्प्रेरक इबेई मां घणी बधी बाबतों मां जुदा पणू छे पने एक महत्वनी मां घणी बाबत आने महत्वनों भेधूं तमने काओ तो उत्प्रेरक आगे उधी पखऊ छे उत्से चको उत्से चको उत्से चको अ बेदी पखऊ और यहार किम तमने खबर आनो जबाब तमने ओल लेडी पे लापी दीदो जे आ कार्बनिक उत प्रे रखो अटले के उधी पको उचा तापमाने ने उचा दमानेक उश्रता पुर्वक काम करी सके जारे उचसे चको अथवा तो उचसे चक उच प्रे रख ए उचा तापमाने 40 डिगरी थी ना भौतिक जे रचसा रचना हो चे मां फेरफार्थि जाईज और भौतिक सारचना फेरफार्थि जाईजे अटले ना गुण धर्म गुमावी दिया चे प्रोटीन ने तुरुतियक बंदार्ण चे आइड्रोजन सलफाइट मंदोने लेने चे हाइड्रोजन बन छे अथ्वा तो कितलाग हाइड्रोफोबिक बन छे अध्रोफिलिक बन छे डाइसलफाइड बन छे आवा बंध थी यह बनेलू छे अवे तापमान उचु लेज़े वर ले बंध तूट से अने इतले आ प्रोटीन उजे तुरुती एक मंधारन तु और चो उच्छे चक तरीके नहीं वरतिशक यह बनेल प्रक्रियक साथे जोड़ान करी शक्ताना थी कारण कि आज एक्टिव साइट अथवा तो यह जे सक्रिय स्थाना तो इकां तो वदू खुल उठी जासे अथवा तो यह मां फेरफार हो ती जासे यह चोकस प्रक्रियक साथे जोड़ाई सक्से नहीं अन एतले आ सउथी अगतियनों और महत्वनों भेद अकार्वनिक उत्प्रेरक और उत्से चकिये उत्प्रेरक हो जे पन सामन्य रीते कितलाक उच्छा तापमाने खासकरी ने जिमके गरम खून की अथवा तो सलफन ना जर्णाओ छे एमां जोवा जे सुख्सम जीवो अथवा तो एवा सजीवो के जे खूबज उचा तापमाने अनुकुलित थे एला जे आ गरम पाणी ना खून्ड छे आवा सलफन ना जर्णाओ छे न्याथी जे पाणी पसार था ए खूबज गरम जे त्या रेता सुख्सम जीवो और जो एमां थी उत जे खूबज आ रीते उचा तापमाने पन कारिय करी शके और स्थील रही सके जे शामने रीते आवा उत्से चेको जे थर्मो फिलिक सजीवो माथी अलग करवा माँ हो जे तो तेने उस्मा स्थाई होई चे अन ए विशिष्ट ताच अब आवा सजीवो जे थर्मो फिलिक अ कुलित है तो हवे आपने राशानिक प्रक्रियाओने वात कविए राशानिक प्रक्रियाओ निपज प्रक्रियाना दर शुँ छे आवे कितलिक बाबत होंने आपने समझभ प्रिवर्तन थेता हुए। राशानिक प्रक्रिया वरले एक माथी बीजामा रूप आंत्रन línea। पनल्सामाइ रिते NBA कोईपण राशानिक प्रक्रिया थाई त्यारे भेप्रकाणना परिवर्तन थाई। एक भवतिक परिप आने विजू राशानिक अब है बहुतिक परिवर्तन जहने अंदर कोई प्रवतल बंद तुटा वगर सइसंद आकार मा फेरफार था blocking आई Rams सामने रिते येनी अवस्थाओ चेंज थाए आपड़े एगुग कही सक्ये कि कोई भौतिक प्रक्रिया छे तो येमा द्रव्यनी अवस्थामा परिवर्तन थाई जे लेके सामने रिते बरफ ओगडिन पाणी मा रूपां तरी थाए अथा तो पाणी नू वराण मा फेरफार तो आवाजे फेरफार छे भौतिक प्रक्रिया ओछे भौतिक परिवर्तन थे बद्धू छे तो एच टू ओज पंड तमें समझी लिओ आ बरफ छे शोलीड स्वरूपे भौतिक स्वरूपे छे तो एमा थी येनू से टेंपरेचर वद से लिक्वीड प्रवाहिमा एनू त प्रवार ये बवौतिक परिवर्तन थे अंने रुपांतरन समेच बंधनू तूट वूँके बंथ नवाबंधनू निर्माण थोवू बंथ तूटे आथवा तो नवाबंथ बने तो इ राश्यानिक प्रक्रिया ओज ए औरश्यानिक प्रक्रिया होना उदारण जो एधकला तरीके आयो जो बीए ओयज टु प्लस है टुस थो फोर फिर हमसा फेट अनले पाणि मुकत थै अब आम सा मन्हीं बने उन्हीं थना तूटे शेट मैं आकू अनी समझी लियों कि आ अनी साथ है ओयज प्लस H2SO4 ओक्सिजन तो द्वी बन थी बे ओक्सिजन द्वी बन थी अना हम OH H2SO4 अवे आमनी बचे राशानिक प्रक्रिया था यह त्यारे सूथ हसे आ बहुत सिंपल अने सरडवाच HOH आ HOH भेगा थाई जाश अने पाणी पाणी ना बे अनों यहां छूटा पड़ी गिया H2O अने आ SO4 अनी साथे जोड़े आ ओक्सिजन अनी साथे बिरियम साथे बंद बनावी लेशे यहले अस्थीत आ तो आमनों मज रेशे BA O अहिया ओ S BA SO4 अउध्थसे आप सामने रिते राषाणी क्रित अनों सुत्र द्वर आपड़ा वी रिते लखी अने 259 छूटा पेड़ा तो जो अके तलाक राषाणी आ बे वचे बंद बही ना अने अहिया थी आ बंध तुटो अने आमनी वचे बंध बही ना अने आ उप्रांत ओक्सिजन अने बेरियम वचे बंध बही नू अने बी ए सोफोर नू सैयो जन्तियू तो आम बंध बने अने बंध तूटे जे तो इ राषाणीक प्रक्रिया हो जे अने आ प्रकार नी आपणे जोईगिया येक अकार्बनिक राषाणीक प्रक्रिया जे एवी आपणे कार्बनिक राषाणीक प्रक्रिया जुए तो दखला तरी के स्टार्च नी तमे वाद करो तो स्टार्च ना बंधारण मा सूँ छे तो के स्टार्च ना बंधारण मा ग्लुकोस छे अने आ ने एमाईलोज अने एमाईलोज पेक्टिन याद छे ने आ दरे ग्लुकोस एक बीजा साथे ग्लाइकोसिडिक बन थी जुड़ाईला छे जो आनू जल विभाजन करवा मावे यह पाणिनो और उमेरी और यह विभाजन थाई तो 1-1 चूटा पड़े अन्य एक एक ग्लूकॉस थे चूटा पड़े तो आपने प्राप्त थाई ग्लूकॉस तो आपने एक प्रका नी राषाणिक प्रक्रिया छे न्या वनफोर जे ग् ग्लाइकोसीरिक बंद शही तूटशे, ग्लुकोजब अनु जुदा पड़ी जाए तो आवेज दीते जो एमाईलोपेक्टिनोई तो यहाँ आलफावन सिक्स ग्लाइकोसेडिक बंद शही तूटशे आम्क्रमसा में बंध तूटित थतृ रहे से ए प्रकृया मां बंध तूट अधु तुट पड़ा से अथवा तो बंध बंध खे works धकरिया तो श्कन की पर्कृया, तो आम उन्हें कोईपनड प्रकृया हो छे बे प्रकारे परिवर्तन जुवा मडरे एक राषानिक और भावतिक परिवर्तन तो भावतिक राषानिक प्रक्रियाओनो दर सिद्धो सबंध एकम समयमा बनती निपज जो साथे होई वात अहीं बहुत समझ वाजेवी छे कोई पन भौतिक राशानिक प्रक्रियानों दर एकम समयमा बनती निपज उपर मानों के आ प्रक्रियक छे कि आ प्रक्रियेक ती एकम समय मां केटली नीपज बने से एकसमे मां एकले एक सेकंड दिथ केटली नीपज नु निर्मान थाई गए ऐ अविए भौतिख정을 कोई करासर निको बहुतिक प्रकरिया नेवाज़करामक दाखला तराके भौतिक प्रक्रिया चे यहार b dorm ला पे पानी बने जहें ॹण व 6 पंध ऐ अशोलिद स्वार्व स्वारूब्चर अन ऑ लिकविड वpolit तो आँमें एक मिनित मां बर समय मां केटली निपद थाए एक मिनिट मां केटलो एक लाक मां केटलो बने एक दिवस मां केटलो बने कोई पने एक एकम समय मां बनती निपजने आधारे प्रक्रियानो दर नकी थाए औने तो पसी बहुत सरड़ छे प्रक्रियानो दर बराबर डेल्टा पी अपन डेल्टा डेल्टा पी यहले प्रोडक्ट छे निपजे अन्य डेल्टा टी चोकस सम्य दहर्म्यन केतली निपजे प्राप्त थाई छे नीवार्ध के प्रक्रियानो दर जो दिशाण नकी होई तम एक बसतू समझी लियो तो इधर ने वेगपन के हम्यां फिक्षट चेके H2O प्लस CO2 अने हम H2CO3 थाई आमज थाई छे तो आज दर छे एने आधर तमें कई सक्सों कि आ प्रक्रिया आटला वेग थी आगडवदे छे तो इदर ने प्रक्रिया नो वेग पन केवाई एक चोकस दिशामा थाई पन आमा थी थोड़ी कवराम थाई थोड़ी कवराम थाई तो इनकी नहीं थाकि एटले के जो प्रक्रिया ने दिशा नकी होई तो आदर ने वेग केवाँ मा आवाई छे नहीं तर सूथ हसे के भाई अहीं सामन्य रीते एक मिनिट नी अंदर दस हैमेल एक तू सीओ थी थी पन पाचु थोड़ी वार माटे पन यहां बे सेकंड एक टू सीओ थी माँ थी पाचु आ थे इंग तो इटले जो दर अन दिशा निश्चित होई तो आ दर ने वेग कई शक्या आवाई भाउतिक तेमाज राशानिक प्रक्रियाओनो दर अन्यकारको साथे तापमान द्वारा पन प्रभावित थाई ज़े वात ध्यान थी समझ जो यहां भाउतिक के राशानिक कोई पन प्रक्रिया होई आ कोई पन प्रक्रियाओनो दर छे यह दर उपर अन्यकारको अन्यकारको साथे साथे तापमान पन प्रभावित करें यह खाली तापमान नहीं आव राश्रानिक प्रक्रिया उपर हूँ तम्हें एक वस्तु सम्धिलियो ह2O प्लस CO2 और हाँ फ्रक्रिया उपर तापमान ने असर थाई छे इतो छे वधार व्दार राश्रानिक प्रक्रिया होई अब भौतिक प्रक्रिया उना दर्व अन्य कारकों साथे तापमान द्वारा प्रभावित थाएचे येले कोईपन राशानिक प्रक्रिया कितली जड़बथी थाशे तो एना उपर तापमान नी असर थायज छे खुब सारी थाईचे आउपन अन्य कितला परिबड़ो पन असर करेचे जिनके आ माध्यमा प्रक्रियत हैनी पीयेच सूँझे जियार प्रक्रिया थायी छे 23. अथ्यिया प्रक्रियकशे प्रकृ dank शूझे आप अध्या परिवढ़िया papa आपान अपनी थे इना द्वारा आ प्रक्रियानो दर प्रभावीत थाई छे अथ्व आसर पामे छे अने एक सर्वस्वीक्रूत नियम अनुसार एक सर्वस्वीक्रूत नियम छे जो मैं गी तो ठापमान ने छे प्रतियक 10 डिग्री सेल्सियस ठापमान वदवा थी के घटवा थी प्रक्रियानो तो बंबन अथ्वा अध्वा अध्वा थी जे जे आ एक सर्वस्रीक्रूत नियम प्रक्रियान दर आज उदारन लेए ले थोड़ू समझ उशेलू पड़े आ एच्टू ओ अने c o2 माथ्टू c o3 बन मानों के 10 मिनीटे अथवा तो प्रती सेकंडे 2 ml e2 c o3 बने जे प्रती सेकंड एक सेकंड आज प्रक्रिया सामन्य ताप मने थाई शे लेबोरेटरी ताप मने थाई शे मानों के 30 डीगरी c o3 ताप मने थाई चे अन जो आनू तापमान 10 दिग्री सेलस Y чтобы now we know 10 दिग्री सेलस Yus वद्दार वाम आवे ।ण 10 दिग्री सेलस Yus warm वद्दार यह तो प्रक्रीयानो दर छे आवो थे जही , बम्णु थे है प्रक्रियानों दर वधे प्रक्रिया नहीं पंग रागो जरुघें पड़ें पंग उंक चविक्रींग करपक स्पांति प्रक्रियानुररRE शुले Kayd प्रक्रियाओ, जे प्रक्रियाओ ने उत्त प्रेरित करिश्थकाईएचे। अनुत प्रेरित प्रक्रियाओ ने सरखामणी मा उँचा दर्थी पूर्णोड थाईएचे। अले जे उत्सेचक द्वारा जे प्रक्रिया थाई छे, अथ्वात उधिपक द्वारा जे प्रक्रिया थाई छे, अनुत प्रेरित, अले जे उत्सेचक द्वारा जे प्रक्रिया थाई छे, तेना करता खुब ज उँचा दर थी थाते, खुब जडब थी थाती होई, कोई उत् प्रक्रिया धियो थियो अ प्रक्रिया आपने जे आमना वातकेरी ए नीज वात करिये छे आ प्रक्रिया छे उतसे चक नी गेर आज़री मा थाई त्यारे खूब ज मंद गती थी थाई छे अने एक कलाक मां कार्बनिक एसिद ना लगबग बस्सो अनुवनु निर्मान थाई जे केदला कार्बनिक एसिद ना बस्सो अनुवनु निर्मान थाई जे एक कलाक मा उत्से चक नी गे राजरी मा थाई तो परण जो आज प्रक्रिया कोश रस मा आजर उत्से चक अने इकोश रसनी अंदर कार्बनिक एन हाइड्रेज उत्से चक होई आ कार्बनिक एन हाइड्रेज आ उत्से चक नी मदधी आ प्रक्रिया थाए तो आ तीवर गती थी पूर्ण थाए, खुब जडब थी पूरी थाए छे अने जेमा कार्बनिक एसीड ना चो लाख अनू प्रती सेकंड मा बने जी एक लाख मा बसो अनू बनता था उत्से चक वगर इज प्रक्रिया नी अंदर H2CO3 ना एक सेकंड मा चो लाख अनू अनू निर्मान थाए तो उत्से चक द्वारा इटले के उत्प्रेरित प्रक्रिया ओ आतली खुब जडब थी वधा रहत है अनूत्से प्रक्रिया ओ करता और तमें समझे लिए प्रक्रिया नो वेग लगवक 10 मिलियन गणो वधा रहे जिदो કોએ ઉટે ચુકે आलે કોય આવી સામાન્યે प्रक્રियે ઉટે દ्वारwyn પેગુતી વધારિ શકાઈ છે અેમાં ફે उत्से चक निया शक्ति हकिकत में अकल्प नियो छे तमें समझी लियो कि तापमान दस डिग्री तापमान वधारी है त्यारे प्रक्रियानों दर होईना करता है बंबनों थाए अने घटाड़ों तोड़ दो थे पना उत्से चक छे उत्से चक एज तापमाने अथवाई थी आपमाने प्रक्रियानों दर खुब अज खुब अज वधारी दिया चे दस मिलियन गणो मिलियन एक मिलियन अले दस लाख आटलों खुब चडब थी प्रक्रियाना दर मा वधारों थाई उत्से चक निमद द थी तो हज्जारों प्रकाना उत्से चको छे तमें समझी लियो अने जे विशेस राशायनिक के चयापचिक प्रक्रियाओने उत्प्रेरित करें अले आवा हज्जारों प्रकाना उत्सेचको छाने चोकस राशायनिक प्रक्रियाथवा चयापचिक प्रक्रियाओने उत्प्रेरित उत्सेचक ने एक खासियत छे पई एक कोई पन उत्सेचक एक चोकस प्रक्रियक अथवा तो प्रक्रियार्थी साथे जोड़े, गम्मे ते उत्सेचक गम्मे ते प्रक्रियामा भाग लेता नथी, चोकस उत्सेचक एक चोकस प्रक्रियक साथे जोड़ा, इक विजा प्रक्रियक साथे जोड़ा तो नथी, एक व बूभलेडिए आपड़े जोही गिया फरी एक मखत आ बात करूँ यूँ को ज माथी ग्लुकोस इस पोसफेट अब हु overdose ऐस आद यह प्रक्रिया थे आपक्रिया रहा तो आधी गणी बदी प्रकरियों प्रकरियों ने अन्टे पैरुविक एसिडवर तो अलगर गणा बदा चरणों द्वारा था ति प्रकरिया बहुत चरणिये राशाणिक प्रकरिय। प्तिएक चरुण मा एक विसीष्ट उठ्सेच यग स्व आएक एक घजोकाइनेज नामने उठ्सेच आवेलो हुए अः Hag Users पृप्ोले के सभू loc उप्रे रिथाई छे आवा पथ ने चया पचय पथ के वामा आवे छे और आवो उदारण आपने सरस्मझे नुए पूछे ग्लुकोज माथी बे पाईरुवी केसिड और वा वे वा अवे आ ग्लुकोज माथी पाईरुवी केसिड केवी रिते बने से जो आ माथी पाईरुवी केसिड पाईरुवी केसिड निर्माण था टू एक राष्णिक पत द्वारा था यह आपने वल्डेडी पिलाइ जोई गिया थे न है ग्लुकोज सिक्सप स्पेट ग्लुकोज 6 entitled यहां प्रुक्टोज 1-6-biphosphate, PGL, PGL माथी 1-3-biphosphoglyceric acid, 3-phosphoglyceric acid, 2-phosphoglyceric acid, phosphoenol pyruvate, अथवा pyruvate अब लगबग जुदा जुदा दसेक प्रकानी प्रक्रिया हो था यांने छेले pyruvic acid बने अलग अलग प्रकाना, 10 प्रकाना उत्सेक प्रक्रिया हो ने उत्त प्रेरित करे छे अब डिटेल मां आपने आगला चेप्टर ने अंदर भणवाना छे, स्वस्थन वाड़ू चेप्टर छे, चवुद मुयनी अंदर अने त्यारे वदारे डिटेल मां वाद करशो, पन आज तबके आपने जाने ले वुझोए के एक चया पच्चे एक पत, एक के बे के ते थी वधू प्रक्रिया द्वारा जुदा जुदा चया पच्चे एक उत्पाद नो बनावे छे अथ्वत्वत निर्मान करे तो मैं सम अने अजारक स्वसन थसे तो एनी अंदर इथेनोल, बेक्टेरिया अथ्वा वनस्पती मां अजारक स्वसन थसे तो आपाईरूवीक एसिड मां थी इथेनोल बन से जो आज पाईरूविक एसिद मा थी प्रानी जन्य कोस मा अजारक स्वसन थतु अशे आपना स्नायू कोसों नी अंदर अजारक स्वसन थसे तो आमा थी लेक्टिक एसिद बन से आज पाईरूविक एसिद नी अंदर जारक स्वसन थसे जारक स्वसन ओक्सिजन नी हजरी मा तो आमा थी कार्बन डायोकसाइड अने पाणी बन छे यह वात अगतिय नहीं किरी छे आज तबके तमारे जाने लेव जोग एक चया पचे एक पथ एक के बे के तेथी वधू प्रक्रियाओ द्वारा जुद्य जुद्य प्रकाना चया पचे एक अंतिय उत्पादनों पैदा करे छे अलग अलग अंतिय उत्पादनों जो आने आज पथ द्वारा अजारक स्वसन करता बेक्टेरिया अथवा तो किटलिक फूग आपणी इस्ट जेवी अथवा तो वनस्पति जन्निय कोसों मा अ अजारक स्वसन थाए तो आज ग्लूकोज मा थी पैरूवी कैसिद थे इन पैरोवी कैसिद मा थी एथेनोल दारू बने आपणे आथाल यहा northwest अचै प्रकփया ओचे एप। अजारक स्वस्थान नी प्रक्रिया द्रमी ये पछी इस्ट नो आथू गमे तिया आपणी घरे ढोकडा बने जलेबी बने एमा जे आथू आवेन परपोटा थाई चैन परपोटा थाई कार्बन डायोकसाइड ना होएन एमा थी खाटी वास आवे दारू इथेनोल नी जे प अजारक स्थितीमा लेक्टिक एसिद नो निर्माण थाई आपना कंकाल स्थितीमा लेक्टिक एसिद नो निर्माण थाई कंकाल स्थितीमा लेक्टिक एसिद नो निर्माण थाई जारक स्थितीमा लेक्टिक एसिद नो निर्माण थाई जारक स्थितीमा लेक्टिक एसिद नो निर्माण थाई आपना लेक्टिक एसिद नो निर्माण थाई आपना लेक्टिक एसिद नो निर्माण थाई आपना यह आम एकज पाईरुविक एसीड छे पाईरुविक एसीड माथी लेक्टीक एसीड अथ्वा तो पाणी और कार्बन डायोक्साइड जारकस वसं थाई तो अने आबे अजारकस वसं पुन वनस्पती जन्या कोस इस्ट और लगे फूग छे बेक्टेरिया छे तो इथेनोल ब समझानी बाद, आम जुदी जुदी दीशाव मां जुदा जुदा प्रकान उत्पा दनों निर्मान शक्क्या छे, एक कज घटक मां थी, एक चया पचेक पत मां थी, अलग अलग प्रक्रियाओ द्वारा, कोई जग यह अंतिम पेदा सिथेनोल बने छे, क्या एलेक्ट्रिक ए और आज प्रक्रियाओ दर छे, प्रक्रियाओ दर उपर असर करता परिबढ़ों निये अंदर अन्य परिबढ़ों साथे तापमान महत्वनों पागबजों। अन एक सर्वस्विकरूत नियम छे के जे सामयने दर प्रक्रियाओ थाती हो, एमां 10 दीगरी सेल चेस तापमान तो 10 LG घताड़ो तो 80 थे जाई छे पन इन सोट आमा थी समझ वजवाजवी बाबती छे के प्रक्रियाना दर उपर तापमान निय असर थाने अनू घणा परीबडों पर प्रक्रियाना दर उपर असर करे छे पन जे प्रक्रिया उत्त प्रेरकनी मदतनी थती ओई आज प्रक्रिया नो दर खूबच उंचो होई छेड कोईपंड उट्सेचक दवारा खूबच खूबच उंचो ह благ बडतो तो आज प्रक्रिया जो उत्से चक द्वारा थाए कोश रस्मियंद्रा वेला कार्बोनिक एन्हेड्रेज उत्से चक निमद्दती थाए तो एकत सेकंड माँ 6 लाख हनों कार्बोनिक एसिड माँ फेरवाई जे प्रक्रिया नो दर 10 मिलियन गणों वेग मवधार हो जे अने सा अलो ए ऺधात हव्य आपडे करशे तो ए आ प्रक्रिया उंपर उत्से चको ने स्वेजू असर था एना धर्माए खेविरीते वहावर करने लियन हसर कर के थे बाभत आपटाने नेक्स्ट वीडियो ने अंदर जो सु तो फरी पाछा मड़िये छे नेक्स्ट वीडियो मा आ राशानिक प्रक्रियाना दर्मा वधारो करवा माटे उत्से चको सु भाग बजवे छे नो फाड़ो सु छे ओके बाई-बाई-थेंक्यू